पेश है HelloNix Prism Wi-Fi Bulb, Downlighters और Batons जिससे आप अपने जीवन और घर दोनों को चमकाने के लिए लाखों रंगों में से चैन कर सकते हैं। अब रोशनी, रंग और Wi-Fi की दुनिया में आपका स्वागत है। HelloNix Prism Wi-Fi Bulb, अब आप लाखों रंगों में से चैन करके अपने कमरों की रोशनी का रंग अपनी इच्छानुसार बदल सकते हैं। HelloNix Wi-Fi App और Bulb को इंस्टॉल करने की प्रक्रिया। HelloNix Wi-Fi App डाउनलोड करने के लिए Google Play Store या Apple App Store पर इसे खोजें। इंस्टॉल पर क्लिक करें और फिर इंस्टॉल होने के बाद आप को स्टार्ट करें। HelloNix Privacy Policy पेज पर जाने के लिए Register पर क्लिक करें। और फिर Agree पर क्लिक करके Registration पेज पर जाएं। Authentication Code पाने के लिए अपने देश और शेत्र का चैन करें। उसके बाद अपने मुबाइल नंबर या इमेल आईडी को दर्ज करें। Authentication Code मिलने के बाद उसे दर्ज करके अपने पासवर्ड का चैन करें। Registration प्रक्रिया पूरी करने के लिए Completed पर क्लिक करें। Halonics Wi-Fi एप पर अपने Lamps के ग्रुप का नाम और स्थान का विवरन भरें। अब आप मुख्य प्रश्च पर जाकर और Add Device पर क्लिक करके Halonics Prism Wi-Fi बल्ब को जोडने की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। बल्ब को जोडने के लिए पहले अपने फोन नंबर को अपने Wi-Fi से जोड़ें। फिर बल्ब के स्विच को आउन करें। इससे आपका बल्ब तेजी से जपकेगा। अगर बल्ब अपने आप नहीं जपकता, तो 3-4 बार जल्दी से स्विच को आउन आफ करें। अब आप आप पर अपने वाइफाई का विवरण भरें और प्रक्रिया समाप्त करें। अगर आप ओर भी हैलोनिक्स प्रिज्म बल्मों को जोड़ना चाहते हैं, तो बताई गई प्रकिया को दोहराएं। हैलोनिक्स प्रिज्म वाइफाई बल्बों का समू ही करण करना सभी हैलोनिक्स बल्बों को साथ में नियंतरित करने के लिए किसी एक डिवाइस के कंट्रोल स्क्रीन पर जाएं उसके बाद आप पर दाहीनी और उपर की तरफ स्थेथ आइकन पर क्लिक करें अब क्रियेट ग्रूप पर क्लिक करें अब आप जिन भी बल्बों को साथ में जोडना चाहते हैं उन्हें चुने और समू को नाम दे कर उस तब पुष्टी करन करें किसी अन्य सेलफोन से बल्ब को जोडने के लिए आप बल्ब को एक मिनिट के लिए स्विच ओन रखें और फिर तीन चार बार जल्दी जल्दी ओन ओफ करें आपका बल्ब कुछ बार जपकेगा अब आप इसे दूसरे सेलफोन से जोड सकते हैं हैलोनेक्स प्रिज्म वाइफाई बल्ब का प्रयोग आपके द्वारा आप अपनी आवश्यक्ता अनुसार सभी बल्बों को एक साथ या सिर्फ एक बल्ब को नियंतरत कर सकते हैं क्लिक करने के बाद आपको उपर चार विकल्प दिखाई देंगे वाइट, कलर, सीन और म्यूजिक वाइट पे क्लिक करने पर आपका हैलोनिक्स प्रिज्म वाइफाई बल्ब सफेद रंग में प्रज्वलित हो जाएगा आप अप के द्वारा इसकी रोश्नी को तेज या कम कर सकते हैं कलर पे क्लिक करके आप अपनी इच्छानुसार रंग का चैन कर सकते हैं आपका हैलोनिक्स प्रिज्म बल्ब उसी रंग में प्रज्वलित हो जाएगा आप अप के द्वारा इसकी चमक को नियंतरत कर सकते हैं सीन पर क्लिक करके आप पूरु निर्धारित द्रिश्यों में से चुन सकते हैं और जब आप म्यूजिक पर क्लिक करेंगे तो आपका हैलोनिक्स प्रिज्म वाइफाई बल्ब उस संगीत के ताल में रंग बदलेगा जो आप बजाएंगे हैलोनिक्स प्रिज्म वाइफाई बल्ब की मदद से आप रात को आसानी से सो पाएंगे और सुभा तरो ताजा जागेंगे आप हैलोनिक्स वाइफाई आप के मुख्य प्रश्ट पर नीचे की और दाहिनी तरफ स्थित शेड्यूल आइकन पर क्लिक करके अपने सोने और जागने के समय के अनुसार सेट कर सकते हैं इससे सोने के वक्त स्वचालित रूप से रोश्णी कम हो जाएगी और जागने के वक्त रोश्णी बढ़ जाएगी ताकि आप तरो ताजा जागें आप Amazon के Alexa या Google Home के साथ Halonics Wi-Fi आप को जोड सकते हैं और Voice Command के जरीए रंग और चमक बदल सकते हैं Alexa के साथ जोडने के लिए आपको Alexa आप पर जाने की जरूरत है उसके बाद Skills and Games सेक्शन में जाएं अब Halonics Wi-Fi Skills को खोजें और अपने Halonics Wi-Fi आप के अकाउंट को लिंक करें अब Alexa आप के Discover Devices सेक्शन में जाएं आगे बढ़ने पर आपको Halonics Wi-Fi आप में जुड़े बल्ब यहां दिखाई पड़ेंगे अब आपके बल्ब Voice Command से चलने के लिए तैयार हैं Halonics Prism Wi-Fi बल्ब, डाउन लाइटर्स और बैटन से आप वास्तव में अपने जीवन और प्रकाश दोनों में आसानी से रंग ला सकते हैं